आज की इस वीडियो में हम एक Coller repair करेंगे जो वर्किंग कंडीशन में नहीं है। ये फ्रंट वाला हिस्सा भी आपको दिख रहा है कि यहाँ पे कटा हुआ है। तो बने रहिए आप वीडियो के एंड तक। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नमस्कार दोस्तों, मेरा Rakesh, स्वागत है आपका अपना YouTube channel ELECTRICAL SOLUTION में। आशा करता हूँ कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो शुरू करते हैं ये वीडियो। यहाँ पे ये वाला मोटर बिल्कुल ओके है और इसके अंदर जो है पानी वाला मोटर है यहाँ पे यही ख़राब है, तो इसका हम रिपेयरिंग कर सकते हैं। अगर आप कमेंट होगा तो इसका रिपेयरिंग का वीडियो मैं लेके आ जाऊँगा। और बाकी हम इसमें देख रहे हैं कि जो हमारा मोटर है बिल्कुल ओके। सेकंड हमें जो यहाँ पे वायर निकला हुआ है ये हमारा पानी वाली मोटर का है, तो यहाँ पे दो वायर कनेक्ट करेंगे तो हमारा पानी वाला मोटर काम करना शुरू कर देगा। तो बाकी हम जो और देख लेते हैं जो इसमें जो पाइप है ये इसमें से ये दो पाइप मिले हमें, एक पाइप इसके अंदर नहीं था तो एक पाइप हमें हमें और एक्स्ट्रा ऐड करना पड़ेगा इसके अंदर। और इसके कनेक्टर वो सब टूटे हुए हैं पानी वाली मोटर के जो लगता है वहाँ पे। और इसका जो जाले में आपको दिखा देता हूँ, ये बिल्कुल टूटा हुआ है, यहाँ से एक हिस्सा पूरा टूटा हुआ है। तो हम इसी को ही काम में लेंगे, कोई यहाँ पे एक्स्ट्रा हमें नया जाली मार्केट में मिलता भी नहीं है इजीली, तो हम इसी को काम में ले लेंगे क्योंकि यहाँ पे हमारा पैसा भी बच जाएगा। तो इस प्रकार से हम इन जितने यहाँ पे टूटे हुए हैं इन सभी को मैं फेविक्विक से यहाँ पे चिपका दूंगा, बहुत ही अच्छे से चिपक जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं फेविक्विक डाल रहा हूँ इसके ऊपर। तो इसको फिर फेविक्विक डालने के बाद यहाँ पे इसको चिपका लेंगे। और लास्ट में जो हम एक सेक्रेट विधि का यहाँ पे यूज़ करेंगे, तो फेविक्विक डालने के बाद इसके ऊपर जो रेत होती है मिट्टी, उसको अगर डालेंगे तो बहुत ही अच्छा जॉइंट यहाँ पे हो जाएगा, तो ये जल्दी हटेगा नहीं यहाँ से। तो सभी हिस्सों के ऊपर हम फेविक्विक डालेंगे ऐसे और उसके ऊपर फिर मिट्टी डाल देंगे तो बहुत ही अच्छा जॉइंट यहाँ पे हो जाएगा। फेविक्विक डालने के बाद इसको थोड़ी देर पकड़ के रखना पड़ेगा, नहीं तो इसका ये जॉइंट जो हम लगा रहे हैं ये वापस हट जाता है। तो इस प्रकार से सभी पे मैंने यहाँ पे फेविक्विक लगा लिया है और हमारा कंप्लीट कनेक्शन यहाँ पे जो फेविक्विक का था जो टूटा हुआ था वो सभी हमारा कंप्लीट हो गया है। जो यहाँ पे जो आपका जो यहाँ पे जो मैंने कनेक्टर यूज़ किया ये बिल्कुल यहाँ पे टूटा हुआ था इस साइड का बॉडी, तो इसको मैंने फेविक्विक डाल के इसके ऊपर मिट्टी डाला है तो ये हमारा जॉइंट बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पे लग गया है। अभी ये जल्दी टूटेगा नहीं यहाँ से, अगर इसको खींचेंगे तो टूट सकता है, वैसे लगाने के बाद ये कोई प्रॉब्लम नहीं होगा यहाँ पे। यहाँ पे सिर्फ जाली टूटा हुआ होने के कारण यह Coller काम में नहीं ले सकते थे, तो यहाँ पे अगर हम एक्स्ट्रा खर्चा करते तो नया Coller लेके आना पड़ता, बट हम इसी को ही repair कर रहे हैं यहाँ पे।
अभी मैं यहाँ पे इसके ऊपर एक घास लगा रहा हूँ। घास लगाना बहुत ईजी है, तो घास लगा लिया मैंने यहाँ पे, सभी हिस्सों में बाहर नहीं निकलना चाहिए यहाँ से। और फिर जो इसका जो जाली लगा हुआ था वो इसके ऊपर फिट कर लूँगा अंदर नेट वाला। तो इसको लगाने के बाद अब यहाँ पे हम स्क्रू भी नहीं लगा सकते क्योंकि सभी का जो स्क्रू था वो जंग लगा हुआ था, प्लास्टिक वहाँ से टूटा हुआ है। तो यहाँ पे स्क्रू ना लगा के अब मैं इसकी जगह पे वाइंडिंग वायर का यूज़ करूँगा। तो इसको मैं छः हिस्सों में बांध दूँगा कि हमारा यहाँ से जाली हिले नहीं और ये घास भी फिक्स लगा रहे। तो इस प्रकार से दो ऊपर, दो नीचे, दो मिडल। अभी जाली का काम हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। और जो ये जाली के जो यहाँ पे स्क्रू हैं, यहाँ पे एक भी स्क्रू लगा हुआ नहीं था। ऐसे ही सेम उस साइड की जो जाली था और एक पीछे वाली जाली, तो ये तीनों ही जाली के ऊपर कोई भी स्क्रू लगा हुआ नहीं था। तो यही कारण था हमारा जो ये जाली का टूटने का यहाँ से। तो अभी जितने भी जाली लगी हुई है इन सभी के ऊपर स्क्रू लगा लेना है ताकि इसका लाइफ बना रहे, नहीं तो अगर यहाँ पे स्क्रू नहीं लगाएंगे तो ये जो हमारी जाली है ये फिर से हवा आने से नीचे गिर गई तो फिर टूट जाती है। तो भैया छोटी-छोटी बातों का ध्यान देना चाहिए, नहीं तो यहाँ पे एक्स्ट्रा पैसा खर्च होता है। तो कूलर की भी सेफ्टी बनी रहेगी, काफ़ी लॉन्ग टाइम तक कूलर चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। कूलर के अंदर जो है नीचे वाला हिस्सा है इसको अच्छे से साफ़ करना है, क्योंकि इसको साफ़ करेंगे तो हमें स्वच्छ हवा अंदर मिलेगी, नहीं तो यही जो गंदगी अंदर जो रहती है ये जाली से पानी घूमते हुए फिर नीचे आता है, जो रोटेशन होता रहता है पानी का, तो वो उसी से जो हमारा जो हवा चलता है वो अंदर की तरफ जाता है। तो वही उसमें अगर गंदगी रहेगी तो अंदर हवा जाएगी उसका, तो वहीं से हमें बीमारी होने का चांसेस बना रहता है वहाँ से। तो इस प्रकार जो नीचे का जो हिस्सा है इसको अच्छे से साफ़ कर लेना है। देखिए कितना मिट्टी बाहर निकला हुआ है। तो ये अंदर वाला हिस्सा अच्छे से साफ़ होने के बाद इसमें पानी का मोटर फिट करना है। तो मैंने यहाँ पे इसको अच्छे से साफ़ कर लिया है। यह मोटर हमें लोकल मार्केट में डेढ़ सौ से दो सौ रुपये के अंदर मिल जाती है और एक साल की वारंटी मिलती है इसके साथ। तो यहाँ पे जो ये मोटर का जो ऊपर वाला कनेक्टर है इसको अच्छे से यहाँ पे लॉक कर देना है और उसके बाद फिर जो ये नीचे वाला हिस्सा है इसके अंदर इसको बिठाना है। तो यहाँ पे इसकी मोटर हमारी फिक्स हो चुकी है और फिर उसके बाद हमें एक हाफ इंची का ही जो पाइप लेना पड़ेगा, वही इसमें फिट करने के बाद हमें कनेक्टर इसमें लगाना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे पाइप को कनेक्टर के साथ कनेक्ट कर रहा हूँ। जो तीन जहाँ से पानी निकलेगा, तीन हिस्से जो है वो बराबर लेवल में होना चाहिए, जो तीनों जो जाली लगी हुई है यहाँ पे बराबर पानी जाए। तो मैं इसी हिसाब से इसको यहाँ पे फिट कर लिया हूँ और फिर लास्ट में इसको वाइंडिंग वायर के साथ इसको मैं यहाँ पे फिक्स करूँगा। इसी तरीके से जो नीचे हम पाइप को फिट करेंगे तो वहाँ पे भी हम वायर से थोड़ा मजबूती से इसको बांध देंगे कि ताकि ये यहाँ से निकले ना। तो इसी प्रकार यहाँ आप भी यहाँ पे बांध सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे पाइप को नीचे वाले हिस्से में भी फिक्स कर दिया है।
अभी हम यहाँ पे कनेक्टर को फिट कर रहे हैं कि जो हमारा पुराना कनेक्टर था वो टूटा हुआ था, तो इस प्रकार से जो टूटा हुआ कनेक्टर वहाँ पे नया कनेक्टर लगा लेंगे और फिर जो हम पाइप को नीचे वाले कनेक्टर से कनेक्ट कर देंगे। इस प्रकार से हम ये तीनों ही पाइप को यहाँ पे कनेक्ट कर लेंगे। तो लास्ट में जो कनेक्ट होगा सबसे पीछे वाला जो खिड़की है इसका कनेक्ट करना है फिर, ताकि इसको हम आसानी से बंद कर सकें। तो इस प्रकार से मैंने यहाँ पे ये दूसरा वाला भी कनेक्ट कर रहा हूँ। तो ये कनेक्ट होने के बाद अभी लास्ट में पीछे वाला कनेक्ट करना है। इजीली कनेक्ट हो जाता है ये। अभी हमारा लास्ट कनेक्टर बचा है जो नया पाइप हम यहाँ पे लगा रहे हैं। तो इसको पाइप को लगाने के बाद कनेक्टर फिट करके हम पीछे वाले पाइप में जो जाली लगी हुई है इसमें हम इसको फिट कर देंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे तो मैं कनेक्टर पुराना वाला ही यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ तक हमारा काम कंप्लीट हो चुका है। अभी इसको जाली में मैं लास्ट में लगाऊंगा। अभी हम बचा है हमारा मोटर का कनेक्शन। तो पहले हम मोटर का कनेक्शन कर लेते हैं। तो ये वायर यहाँ पे हमारा छोटा पड़ रहा है तो मैं यहाँ पे और वायर ऐड करूँगा। तो आप यहाँ पे पॉइंट सेवन फाइव या कोई भी ऐसा वायर यूज़ कर सकते हैं। इसमें नेगेटिव पॉजिटिव का कोई ऐसा नहीं है कि यहाँ पे नेगेटिव लगेगा पॉजिटिव लगेगा। तो यहाँ पे कोई भी वायर इसमें कनेक्ट कर सकते हैं। सिर्फ हमें एक छोटा वायर यहाँ पे और चाहिए जो इस मोटर को मैं यहाँ पे कनेक्ट कर लूँगा। तो मैं यहाँ पे दोनों वायर पे कनेक्ट कर लेता हूँ इसको। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ से हमारा कनेक्शन लूज नहीं होना चाहिए, मतलब कि जो हमारा वायर है ये हमारी पंखुड़ी में टच नहीं होना चाहिए। तो मैं इसको अंदर से जो टेप लगी हुई थी इसमें से इसको बाहर निकाल लिया और जो फिर लास्ट में इसके ऊपर मैं यहाँ पे भी एक टेप लगाऊंगा कि ताकि ये वायर हमारा यहाँ पे लूज ना हो। तो इस प्रकार से, नहीं तो ये वायर अगर हमारा पंखुड़ी में आएगा तो पंखुड़ी भी टूट सकती है और फिर लास्ट में ये जो कनेक्शन है यहाँ से ये भी कट सकते हैं। अभी बचा है हमारा ऊपर वाला कनेक्शन। तो ये यहाँ पे इजी तरीके से कनेक्शन इसको कर लेना है, दोनों वायर में एक एक वायर को कनेक्ट कर लेना है। फिर उसके बाद अच्छे से टेप लगा के सेम तरीके से यहीं पे भी वही हम यूज़ करेंगे कि वायर यहाँ पे लूज़ नहीं होना चाहिए हमारा। अभी हमारा यहाँ पे एक कनेक्शन कंप्लीट हो गया और ये जो वायर है इसको अच्छे से यहाँ फोल्ड कर लेंगे, जो एक्स्ट्रा वायर है। फिर उसके बाद यहाँ पे टेप लगा देंगे ताकि ये यहाँ से हिले नहीं। यहाँ तक का काम हमारा कंप्लीट हो गया। अभी ऊपर में यहाँ पे एक वायर हमारा कटा हुआ था तो मैं इसके ऊपर टेप लगा दिया था और लास्ट में फाइनली चेक कर लेना है कहीं से कोई वायर कटा हुआ नहीं है, लेकिन यहाँ पे एक वायर कटा हुआ था तो इसके ऊपर भी मैं टेप लगा देता हूँ। और फाइनल में यह देखना है कि कोई वायर यहाँ पे कटा हुआ नहीं होना चाहिए, कोई टूटा हुआ तो नहीं है, अगर है तो उसको यहाँ पे जॉइंट कर देना है। तो यहाँ पे हमारा काम कंप्लीट हो गया, अंदर का सभी वायर ओके है। अभी फाइनल इसको मैं पीछे का जो कनेक्टर है वो लगा के इसको बंद कर दूंगा।
यहाँ पे इसे बंद करके सभी स्क्रू को फिट कर लेना है। और यहाँ पे सिर्फ मेरा सभी स्क्रू लग गया और यहाँ पे एक स्क्रू हमारा यहाँ पे नहीं लगा, तो यहाँ पे मैंने वाइंडिंग वायर का ही यूज़ कर रहा हूँ। अंदर से इसको फंसा के बाहर निकाल लिया ताकि अब यहाँ से ये हिलेगा नहीं और इसकी लाइफ अब बनी रहेगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा यहाँ पे। तो मैंने यहाँ पे पूरा काम हमारा कंप्लीट है। फाइनली अभी इसमें इसको आपको टेस्टिंग करके दिखा दूंगा इसको। यहाँ पे पानी वाला मोटर काम कर रहा है, नीचे पानी गिरता हुआ आपको शायद यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा, तो लाइक कीजिए। इस वीडियो से संबंधित अगर आपका कोई सवाल या कोई सुझाव है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अभी मैं आपको इसका फ्रंट वाला हिस्सा भी दिखा देता हूँ और फ्रंट वाले हिस्से में देखिए कि ये मोटर रनिंग कंडीशन में पानी भी गिर रहा है। धन्यवाद दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में। जय हिंद।